चलिए, in response to previous video कुछ बच्चों ने कहा है कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर मैं ही दिखाऊं। अब इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को पहले पढ़ते हैं। From following all the details of income of from the profit and loss account of M S Kartik traders owned by M S Sharma for the previous year. हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया हुआ, ये देखिए यहाँ पे डेबिट साइड है आपका और ये रहा आपका क्रेडिट साइड। आप इस डेबिट साइड और क्रेडिट साइड को रिकॉर्ड कीजिए अपनी कॉपी पे, ताकि आगे मैं सोल्यूशन दिखाऊंगा, आपको क्वेश्चन साथ में होगा तो आप क्वेश्चन को साथ साथ चेक करते रहिए, क्योंकि वीडियो में मैं पहले दिखा रहा हूँ क्वेश्चन। मैं यहाँ पे थोड़ा पॉज करता हूँ इसलिए ताकि आप इसको पॉज करोगे और इसको अच्छे से रिकॉर्ड करोगे। जो क्वेश्चन आपके सामने रहेगा उसके बाद सोल्यूशन को साथ साथ हम करते जाएंगे। ठीक, दिस इज़ डेबिट साइड और ये है क्रेडिट साइड। इसके साथ साथ इसमें क्या है, एडिशनल इंफॉर्मेशन। ये लिखता है the opening stock has been valued at cost minus ten percent basis. ये मैं आपको सोल्यूशन में दिखाऊंगा कि हमें ओपनिंग स्टॉक में जो वैल्यू दिया है इसको कैसे एडजस्ट करना है। और दूसरा, purchase include the payment thirty thousand by the bearer cheque to the supplier, depreciation as per IT rules for the year. यानी ये सारी जो बातें हैं ये सोल्यूशन में आपको मैं साथ साथ एक्सप्लेन करता जाऊंगा कि किस आइटम को कैसे लेना है। तो फ़िलहाल में मेरा यहाँ पॉइंट ये है कि आप इस चीज़ को रिकॉर्ड कीजिए। मैं बिल्कुल वीडियो को यहाँ पे एक पास देता हूँ। हाँ, जिसके पास भी बुक होगी तो उसके लिए तो आसान है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। और ये जो मैंने ये क्वेश्चन मैंने इस बुक से लिया है, अगर आपके पास ये किताब है इस बुक में, और ये रहा page number two point eight twenty seven. So this is regarding the question number twenty four. So now I will straight away move to the solution. लेकिन सोल्यूशन तो तभी मुमकिन है जब आपके पास पहले क्वेश्चन होगा। ठीक, now we have to calculate business profit. तो आपको पता ही है कि जब भी हम बिजनेस प्रॉफिट निकालते हैं तो शुरू करते हैं नेट प्रॉफिट। सो हम देखेंगे क्वेश्चन में जो आगे आपके पास है, net profit as per as per profit and loss account, यानी जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उस हिसाब से हमारा नेट प्रॉफिट है ट्वेंटी थाउजेंड।
अब हमें इस तो हमें नेट प्रॉफिट दिया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड। अब आपको पता ही है हम करते हैं ऐड, पहले ऐड करते हैं। जब हम ऐड की बात करते हैं तो profit and profit and loss का डेबिट साइड हम स्टडी करते हैं और साथ साथ ये भी ख्याल रखते हैं कि एडजस्टमेंट और debit side of profit and loss में कोई रिलेशन मत है। तो ऐड हाँ लिखेंगे हम डिसअलाउड एक्सपेंसेस, डिसअलाउड एक्सपेंसेस या आइटम्स। वैसे आइटम तो पहले लिखना था, फिर उसके बाद कुछ भी लिख सकते हो, या इनएडमिसिबल एक्सपेंसेस, यानी वो आइटम्स जो हमने डेबिट किए हैं हालांकि वो इस हेड के हिसाब से सही नहीं है। आप क्वेश्चन में अगर देखिए, क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो अभी रिकॉर्ड नहीं किया है तो फिर से आप इसको अपने सामने रखिए ताकि आपको समझ आएगा मैं क्या कह रहा हूँ। इस क्वेश्चन को जब मैं आगे रखता हूँ तो डिसअलाउड आइटम्स, तो पहले आती है बारी डोनेशन। अब देखिए क्वेश्चन में लिखा है डोनेशन, डोनेशन डिसअलाउड आइटम है, that is ten thousand rupees. उसके बाद इनकम टैक्स, अभी जब बिजनेस इनकम निकाली नहीं तो इनकम टैक्स ये तो this is again not allowed, इसको वापस ऐड करना है, ये हमने प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट किया होगा। रिज़र्व आपको याद है, कोई भी रिज़र्व जब हम लेते हैं, रिज़र्व फॉर बैड डेट, अगर बैड डेट होता that is allowed, लेकिन रिजर्व is not allowed. इसके बाद डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन जो है, डेप्रिसिएशन में देखना पड़ता है कि डेप्रिसिएशन अगर दी हुई है तो इस क्वेश्चन में जो डेप्रिसिएशन है पहले मैं इसको ऐड ही करता हूँ एंड में इसको लेस करते हैं एज पर गिवन क्वेश्चन, ठीक। So that is again ten thousand. इसके बाद country contribution to staff welfare fund, staff welfare fund जो है इसका जो कंट्रीब्यूशन है that is also not allowed. यहाँ पर मैं कॉस्ट ऑफ पेटेंट लेता हूँ क्योंकि पेटेंट में हमें डेप्रिसिएशन देनी है। पहले तो हम सीधे लिखेंगे पेटेंट्स, या इसको नेट फिगर भी ले सकते हैं जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने किया। तो फिलहाल मैंने इसको नाइन्टी थाउजेंड यहाँ पे लिखा, बाद में इसको लेस करेंगे कि कितना, twenty five percent as per rule. इसी तरह ये वाला आइटम जो है, इस वाले आइटम को और इस वाले आइटम को हम आगे एडजस्ट करते हैं, या यहीं पे नेट एडजस्टमेंट दिखा सकते हैं। फिलहाल तो मैंने सारा ऐड ही किया है, आगे इसको लेस करेंगे जैसे हम पिछले क्वेश्चन में करते आए हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे मार्क किया आप लोगों को समझाने के लिए। You know that interest on capital is not allowed, interest on capital is also not allowed, खुद को आप इंटरेस्ट नहीं दे सकते हो। परचेजेस, इन कैश, ये देखिए इसमें लिखा है परचेज इन कैश, हमने दिया है बेरर चेक, जबकि हमें देनी थी payee account, so hundred percent is not allowed. इसी तरह रेलवे पेनल्टी, आपको पेनल्टी है तो पेनल्टी आप अपने प्रॉफिट एंड लॉस में खर्चा नहीं दिखा सकते हो। So railway penalty is not allowed. So अगर जब हम इसका ऐड करते हैं तो ये बनता है ज़ीरो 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 और ये पाँच है यहाँ पे, तो ये बनता है वन एटी फाइव। तो इस तरह से बन गया ये वन एटी फाइव। तो जब हम ऐड करेंगे, सीधी सी बात है, ट्वेंटी एट ये दो लाख पाँच हज़ार बन गया, सो टू लाख फाइव थाउजेंड। अब हमें करना है लेस अलाउड एक्सपेंसेस। यहाँ पर आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। ये फिगर हम यहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ नहीं, मैंने लिखा ना नाइन्टी, यहाँ पे मैंने पहले कहा कुछ भी अलाउड नहीं है। अब इसमें से देखते हैं कि अलाउ कितना था। जैसे हम लेंगे पेटेंट्स, पेटेंट्स पे जो डेप्रिसिएशन है वो टेबल आपको याद ही रखना है। नाइन्टी फाइव आपका पच्चीस परसेंट इसमें डेप्रिसिएशन अलाउड है, वो बनता है बाईस हज़ार पाँच सौ। इसी तरह डेप्रिसिएशन जो अलाउड है, जो दी है क्वेश्चन में, that is eight thousand. हाँ, यहाँ पे मैंने डेप्रिसिएशन जो लिखा, अगर आपको देख, देखा होगा कि टेन थाउजेंड, मैं यहाँ अगर दो हज़ार ही लिखूँ, अगर मैं यहाँ दो हज़ार टेन के बदले लिखूँ, तब मुझे ये आठ लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो नेट फिगर भी लिख सकते हैं जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने किया है। इसी तरह एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस वो भी है आठ हज़ार रुपया। इसी तरह क्योंकि एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस जो हैं ये नीचे लिखा है कि हमने ये लिया ही नहीं है एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस। अगर ये इधर कहीं पे लिखा होता तब हम इसको ऐसे ही छोड़ते, ये ठीक था, लेकिन ये ठीक है लेकिन लिया नहीं है, इसीलिए हमने इसको वापस जी आ, लेस कर दिया। Value of stock, this is very important. Value of stock debit में लिखा है तो वो है seventy two thousand. This is very important, seventy two thousand यहाँ करेंगे क्योंकि नाइन टेन परसेंट इसमें वैल्यू ऑफ स्टॉक के मुतालिक इसने नीचे लिखा था the opening stock is valued at cost minus ten percent, यानी हमने इसमें दस परसेंट कम दिखाया है। तो असल में कितना कम दिखाया है, जब इसकी आप कैलकुलेशन करेंगे, मैंने वो करके रखी है, वो तो आठ हज़ार रुपये आ रहा है। So this is the deductible portion which is to be deducted from the total income. So total यहाँ पे अभी हमारे को आ रहा है one five eight five double zero. अब हमें क्या ढूंढना है, ये हो गया भाई लेस आइटम, लेकिन अभी ये लेस वाला भी डेबिट साइड से ही है जो हमने नहीं लिया था। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्रेडिट साइड की ओर जाना है। इस क्वेश्चन को आप फिर गौर से देखिए मैंने कैसे लिखा है, इसको मैं आपके लिए थोड़ा पॉज करता हूँ ताकि आप इसको रिकॉर्ड कर पाओगे। अब हम जाएंगे क्रेडिट की ओर, हम उसमें लिखेंगे income not taxable under this head, though there are many incomes which are taxable but not taxable under this head, so that incomes we have to deduct. अब मैं दूसरे पेज की ओर जा रहा हूँ। Now less incomes not taxable under this head, इस हेड के जो इनकम्स हैं that we have to deduct, यानी कोई भी इनकम जो है लेकिन वो हमारी बिजनेस इनकम नहीं है। पहले है लाइफ पॉलिसी जो है वो तो क्वेश्चन में दी हुई है पाँच हज़ार रुपये, इसमें खाली दो तीन आइटम्स आएंगे मेरे ख्याल से। दूसरा है sale, sale of old furniture. देखिए सेल ऑफ ओल्ड फर्नीचर जो आपने सेल किया है ये तो बिजनेस आपकी है नहीं, इंटरेस्ट ये तो अदर सोर्स सीधी है चार हज़ार रुपया, तो इस तरह से four two eight eleven thousand आ गया ये, ठीक। तो इलेवन थाउजेंड पिछली फिगर जो थी आ, वो कितना था हमारे को, that was one five eight, इसमें one five eight five double zero, eleven thousand काटोगे तो आसान है, तो बन गया वन फोर्टी सेवन फिर five double zero. This is simply business profit for the year या बिजनेस इनकम, हम कहेंगे business profit for the year. लेकिन इस क्वेश्चन में आप देखिए सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड भी हमारा एक टॉपिक है। अगर आपको नुकसान हुआ है क्या अगले साल आप उसको फ़ायदा उठा सकते हो या नहीं उठा सकते हो, या एक हेड में अगर नुकसान है दूसरे में फ़ायदा है, टोटल में ये एडजस्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता, उसके रूल्स अलग हैं। फ़िलहाल हमारे को एक एंट्री है, आप इसको खाली याद रखिए, आगे इसका अलग टॉपिक पढ़ेंगे हम। सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड हमारा अलग टॉपिक है। Set off business forward business loss, बिजनेस लॉस जो हमारे को है वो पिछला जो हमारे पास है छः हज़ार रुपया, तो हमने उसको एडजस्ट किया इस साल, तो टोटल हमारे को बनता है one forty one five double zero. That is now इसका हम नाम क्या रखेंगे, इसका नाम तो हमने सीधे रखा था business profit for the year. अब जब पुराना नुकसान है छः हज़ार रुपया, उसको इस साल एडजस्ट किया है, जो एडजस्ट करके हमारा आ रहा है वन फोर्टी वन, लेकिन यहाँ लिखेंगे क्या, अब तो ये बिजनेस प्रॉफिट नहीं है क्योंकि बिजनेस प्रॉफिट तो था वन फोर्टी सेवन, तो हम इसमें लिखेंगे टैक्सेबल। यहाँ पे वर्ड याद कीजिए, नोट कीजिए टैक्सेबल, you noted taxable business profit, taxable business profit. यानी अगर मैं इसको डायग्राम बनाऊंगा शॉर्टकट में, हमने क्या किया है, हमने पहले नेट प्रॉफिट को लिया, फिर डेबिट साइड से जो आइटम था उसको लेस किया, फिर एडजस्टमेंट में जो आइटम हमने नहीं लिया है उसको भी लेस किया, उसके बाद क्रेडिट साइड से जो इनकम हमारे को बिजनेस इनकम नहीं है उसको लेस किया, उसके बाद हमारे को कैरी फॉरवर्ड जो पिछले साल का था उसको भी लेस किया, फिर उन दोनों में से निकला हमें taxable business profit. So this was regarding question number 24। आप इसमें देखिए, इसमें एक और कैलकुलेशन में वापस फिर जाता हूँ, एक जो इम्पोर्टेंट है जब जो आपको सीखनी ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर ये जो वैल्यू ऑफ स्टॉक आप देखिए 90 मैंने नीचे लिखा है, ऊपर 100 लिखा है, यानी इसका माना हो गया 10% जो हमने हमें असल में लेना था 80,000, यानी इसका ये माना निकलता है क्योंकि 72,000 और 8,000 बन गए 80,000, हमें 80,000 निकलना था, लेना था आ, स्टॉक का वैल्यू, लेकिन हमने कम ही लिया था। अब कम ही जो लिया था 10% कम, एक्चुअल निकालने के लिए क्या हमने ये फॉर्मूला यूज़ की है, उससे हमें लगा कि आ, हमें 8,000 रुपया और लेस कर दे हैं। ये अंडर वैल्यू हमने लिया है, इसको पार में लिया। हाँ, अगर एक्स्ट्रा होता तो इसको रिवर्स करते, ऊपर नीचे इसको करते, ठीक। तो अंडर वैल्यू भी हो सकता है, ओवर वैल्यू भी हो सकता है, या बराबर वैल्यू भी हो सकता है। इसको आपको दिमाग में ये रखना ज़रूरी है। So this was regarding this question number, this is question number, question number 24, right. और यहाँ पे मैंने कहा कि यहाँ 10,000 मैंने लिया डेप्रिसिएशन, देखिए यहाँ पे लिया डेप्रिसिएशन 8,000। इस फिगर और इस फिगर को हम कंबाइन कर सकते हैं। अगर मैं 8,000 यहाँ नहीं लिखूंगा तो यहाँ पे खाली आप लिख सकते हो 2,000 रुपया, वो भी ठीक है। अब ये पेटेंट का 25% मैंने कहाँ से लाया है, ये तो आपको खुद ही याद रखना है। इंटैंजिबल एसेट जो होते हैं जैसे पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, इसमें डेप्रिसिएशन हर साल 25% मिलती है, जो हमें क्वेश्चन में दी भी होगी नहीं भी दी होगी, ये तो डिपेंड करता है। तो इस तरह से ये जो क्वेश्चन है हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। अब मैं आगे एक और दो तीन क्वेश्चंस आपको फिर अपलोड करता हूँ इसी वीडियो पे, और उनको आप खुद अटेम्प्ट कीजिए।
ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये जो ट्वेंटी सेवन है आप इसको देखिए गौर से देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट, इन दोनों क्वेश्चन को आप सॉल्व कीजिए। Question number twenty eight and twenty seven. Twenty eight का जो आधा पार्ट है वो इस साइड से है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थर्टी, ट्वेंटी नाइन, थर्टी और थर्टी वन। थर्टी वन तक आप एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कीजिए। This is question number thirty one. अब जो बच्चे भी सोल्यूशन खुद अटेम्प्ट करेंगे वो बाद में मुझे अपनी एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कहाँ क्या प्रॉब्लम होगी, ठीक। तो व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप अपना सोल्यूशन मुझे भेज सकते हो, जहाँ कहीं भी आपको डिफ़िकल्टी आएगी आप टेक्स्ट कर सकते हो। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर थर्टी वन तक मैं आपको एग्ज़ाम के लिए सजेस्ट करता हूँ कि आप थर्टी वन तक इसको प्रिपेयर कीजिए। थर्टी वन के आगे जो हैं वो मेरे ख्याल से उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन थर्टी वन तक तो इम्पोर्टेंट ही है, यानी question number one to question number thirty one. So with this हमारा जो बिज़नेस प्रोफेशन है इसमें मेरे ख्याल से हमने बहुत क्वेश्चंस किए हैं। अब जितना आप चाहो उतना कर सकते हो। इसमें पार्ट वन भी है, पार्ट टू भी है। पार्ट टू पे भी मैं कुछ न्यूमेरिकल्स आपको सिखाऊंगा, बाकी इसी के इर्द गिर्द आपको सारे क्वेश्चंस आएंगे। अब जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए, और जो क्वेश्चन अब रह गए वो खुद कीजिए। जहाँ कहीं भी आपको डिफ़िकल्टी नज़र आएगी आप मुझे वहाँ पे मैसेज कर सकते हो। Thank you, this was all regarding this unit.